नमस्कार, CEC लाइव लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आज हम चर्चा करेंगे भारत में सुशासन अर्थात Good Governance. भारत में स्वशासन की अवधारणा बहुत पुरानी है, यद्यपि वैश्विक पटल पर इसका उद्भव एवं विकास पिछली शताब्दी के अंतिम दशक में स्पष्ट रूप से देखने को मिलता है और इसका अर्थ और इसको परिभाषित जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं, संस्थाएं हैं, उनको उस समय के आर्थिक, राजनीतिक एवं सामाजिक संदर्भों में विश्लेषित किया गया है। इस अवधारणा का विकास वैश्विक पटल पर जहां 1990 में हमें देखने को मिलता है, उस यह वह समय है जहां पर विश्व व्यवस्था परिवर्तित हो रही थी, आर्थिक व्यवस्थाएं परिवर्तित हो रही थी, साम्यवादी व्यवस्था का सिमटाव हो रहा था, बाजार आधारित व्यवस्था स्थान लेती जा रही थी और सामाजिक रूप से जो व्यक्तियों का आवागमन है के कारण जो संस्कृति थी उसमें भी परिवर्तन हो रहा था। भूमंडलीकरण के परिणाम स्वरूप देशों के मध्य की जो संस्कृति थी, जो सामाजिक ढांचा था, उसमें भी परिवर्तन हो रहा था। राजनीतिक रूप से जो साम्यवादी व्यवस्था थी उसका धीरे-धीरे सिमटाव हो रहा था और पूर्व सोवियत संघ जो साम्यवादी व्यवस्था पर आधारित थी उसका बिखराव हो चुका था। तो द्विध्रुवीय व्यवस्था के स्थान पर एक ऐसी व्यवस्था उभर कर सामने आई जो कि पूंजीवाद पर आधारित व्यवस्था थी, जो प्रतियोगिता पर आधारित व्यवस्था थी। और यही वह समय था जब न, नवीन देशों के समक्ष ये चुनौती थी कि किस तरीके से वह अपने देशों में विकास की गति को तीव्रता प्रदान कर सकते हैं। इन्हीं संदर्भों में जो वैश्विक स्तर के संस्थाएं थीं, संगठन थे, जिसमें अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, संयुक्त राष्ट्र संघ, इसी के साथ साथ डब्ल्यूटीओ और भी जो संगठन थे वो आर्थिक विकास के लिए जो नव नवोदित राष्ट्र थे उनको आर्थिक सहायता प्रदान कर रहे थे, जिसका उद्देश्य था कि इन देशों में जो मिनिमम या मूलभूत व्यक्तियों की आवश्यकताएं हैं उनको आर्थिक सहायता के द्वारा वे देश अपने देश की जनता का आर्थिक विकास सुनिश्चित कर सकें। पिछले कुछ वर्षों के अनुभव के आधार पर ये स्पष्ट रूप से दिख रहा था कि जो ये नवोदित राष्ट्रों की जो राजनीतिक व्यवस्थाएं थीं वह उन अपेक्षाओं पर जो कि अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के द्वारा स्थापित की गई थी या अपेक्षित की गई थी, उनको पूरा करने में करने में जो अपेक्षाएं थी उससे कहीं दूर हो रही थी। इसी का परिणाम था कि विश्व बैंक के द्वारा जो सब सहारन कंट्रीज थी उनमें अध्ययन किया अध्ययन किया गया और इस इस बात पर पहुंचने का प्रयास किया गया कि आर्थिक सहायता के उपरांत भी ये व्यवस्थाएं अपेक्षित परिणामों से दूर हैं, उनके पीछे कौन-कौन से ऐसे प्रमुख कारण हैं। निश्चित रूप से जो इन नवोदित राष्ट्रों की राजनीतिक व्यवस्थाएं थी उनमें अस्थिरता का दौर था। अस्थिरता के दौर के साथ साथ जो विकास की गति थी वह विकास की गति अपेक्षा अपेक्षा से दूर थी। अस्थिरता के कारण जहां सरकारें अपने अपनी नई नई नीतियों को लेकर आ रही थी, वहीं जो लायबिलिटी अंतरराष्ट्रीय समुदाय के द्वारा बनी हुई थी उनको लेने से इनकार कर रही थी। अर्थात आर्थिक विकास के नाम पर सहायता लेने का कार्य इन देशों के द्वारा तो जारी रखा जा रहा था, लेकिन जो मुख्य समस्या थी वह थी कि उसको किस तरीके से बेहतर तरीके से उसको यूटिलाइज किया जाए और जनता की आर्थिक स्थिति को जिन्हों के मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु प्रयोग किया जाना चाहिए। इसी दृष्टिकोण से जो विश्व बैंक है उसके द्वारा जो पहले अपनी 1989 की रिपोर्ट है उसमें इस अवधारणा को स्पष्ट किया गया था। इसी के साथ साथ विश्व बैंक के द्वारा जो दूसरी रिपोर्ट है 1992 में आई थी उसमें कहा गया था कि जो ये सुशासन है ये एक ऐसा तरीका है, एक ऐसा माध्यम है जिसमें जो देश है वह अपनी जो उनकी राजनीतिक और आर्थिक तथा सामाजिक उनके जो संसाधन हैं उनका किस तरीके से वो प्रबंधन करते हैं, यह एक प्रक्रिया है। निश्चित रूप से सुशासन की अवधारणा को यूएन के द्वारा और संगठनों के द्वारा, शैक्षिक जगत के द्वारा भिन्न भिन्न रूप से परिभाषित किया गया है। उन परिभाषाओं के आधार पर हम यदि सुशासन की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख करें तो उनमें पहली व्यवस्था है कि इन राजनीतिक व्यवस्थाओं के अंतर्गत ट्रांसपेरेंसी या पारदर्शिता होनी चाहिए। अर्थात व्यवस्था के अंतर्गत जो क्रियाकलाप घटित हो रहे हैं, जो निर्णय लिए जा रहे हैं, उनमें पारदर्शिता होनी चाहिए। जो जनता है वह इतनी एम्पावर हो कि उसे ये जानकारी हो राजनीतिक व्यवस्था के द्वारा वो वो माध्यम जनता को उपलब्ध कराए जाएं जिनके माध्यम से वह उस व्यवस्था के बारे में जान सकें। इसी के साथ साथ अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए कि जो व्यवस्थाएं हैं, राजनीतिक व्यवस्था है, सरकारी तंत्र है, प्रशासनिक तंत्र है, उसकी जनता के प्रति अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए कि जो भी कार्य किए जाएंगे उसके लिए वो जनता के प्रति उत्तरदायी रहेंगे। इसी के साथ साथ जो सामाजिक व्यवस्था में के अंतर्गत ऐसा वर्ग है जो किन्हीं कारणों से मुख्य धारा में नहीं आ पाया है, उसके लिए इस तरीके की योजनाओं का निर्माण किया जाए जिससे यह वर्ग जो अभी तक विकास के जो लाभ उन तक पहुंचने चाहिए थे उनसे अछूता रह गया है, उसको भी मुख्य धारा में लाया जा सके। प्रशासनिक क्षमता जो है वह दक्ष होनी चाहिए। सरकार के द्वारा जो भी निर्णय लिए जाएं उनको बहुत ही दक्षता के साथ, बहुत ही एफिशिएंसी और एफिशिएंट तरीकों से उन्हें लागू किया जाए, जिससे कि उनका जो प्रभाव है वो निश्चित रूप से सामान्य जनता तक पहुंच सके। कानून का शासन होना चाहिए, अर्थात कोई भी व्यवस्था हो, समस्त व्यवस्था के द्वारा कानून के शासन का पालन किया जाना चाहिए। अर्थात सभी लोग व्यवस्था के समक्ष समान हैं, किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। पार्टिसिपेशन, लोगों का सहभागिता सुनिश्चित हो, जो कि लोकतंत्र की एक बहुत मजबूत कड़ी है। लोकतंत्र तभी समृद्ध एवं सबल हो सकता है जब निर्णय निर्माण प्रक्रिया में ऊपर से नीचे तक लोगों की सहभागिता सुनिश्चित हो। निश्चित रूप से जो सुशासन है वह इस बात पर बल देता है कि लोगों की सहभागिता सुनिश्चित होनी चाहिए। वो निर्णय निर्माण में, निर्णयों को लागू करने में अपना सहभागिता बनाए रखें। निश्चित रूप से जो इस तरीके की प्रक्रिया होगी वह लोगों को विकास करने में सहायक सिद्ध होगी। इसी के साथ साथ जो यूएन के द्वारा जो बात की गई थी वह थी कि किस प्रकार से व्यवस्थाओं को और अधिक प्रभावी बनाया जाए। भारत में सुशासन का इतिहास पुराना है, यद्यपि वर्तमान सुशासन की विशेषताओं से वह भिन्न है, लेकिन अंतिम रूप से उसका भी उद्देश्य रहा है कि जनता का कल्याण कैसे संभव हो। जो हमारा पुराना साहित्य है, हमारी जातक कथाएं हैं, हमारी नीति सार है, हमारे वेदों में है, इसी के साथ साथ हमारी वाल्मीकि की रामायण की हम बात करें और विशेष रूप से यदि हम बात करें तो कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है उसमें स्पष्ट रूप से इन बातों पर बल दिया गया है कि वही शासन व्यवस्था, वही राजा सर्वोत्तम है जो अपनी जनता का भला करता हो, उनके विकास की बात करता हो। कौटिल्य ने यहाँ तक कहा है कि एक राजा को अपनी जनता की खुशी में ही अपनी खुशी देखनी चाहिए, अर्थात यदि प्रजा सुखी है तो राजा भी सुखी हो सकता है और यदि प्रजा सुखी नहीं है तो राजा भी सुखी नहीं हो सकता। ये हमारा जो प्राचीन साहित्य है वो इस बात पर भी बल देता है। हम बात करें भारत में स्वतंत्रता आंदोलन के काल की, तो निश्चित रूप से जो स्वतंत्रता संघर्ष है वह भी सुशासन की दिशा में एक कदम है, जहां पर कि इस बात के लिए संघर्ष किया गया कि पहले हम स्वशासन प्राप्त करेंगे, उसके बाद लोगों के अधिकार सुनिश्चित किए जाएंगे, लोगों के विकास की बात की जाएगी, उनके मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करने पर बल दिया जाएगा। इसी के साथ साथ जो भारत में गांधी दर्शन है, गांधी जी का दर्शन भी बात करता है कि अधिक से अधिक लोगों का जो हम भारतीय जनता गांवों में निवास करती है वहां तक लोगों का के पास में सरकार के द्वारा चलाई गई योजनाओं का लाभ पहुंचना चाहिए। ग्राम स्तर पर जो संस्थाएं हैं उन्हें विकसित करके उनकी सहभागिता को सुनिश्चित किया जाना चाहिए। तो निश्चित रूप से जो भारत के ये हमारी ऐतिहासिक विरासत है, हमारा स्वतंत्रता संग्राम के दौरान का जो संघर्ष है, उसी के साथ साथ जो गांधीवादी दर्शन है और जो संवैधानिक हमारे निर्माता हैं उनके द्वारा जो प्रमुख रूप से बल दिया गया है वह है कि किन किन माध्यमों से भारत में लोगों की सहभागिता, उनका विकास, स्थानीय संस्थाएं को विकसित किया जा सकता है और उन्हें और अधिक प्रभावी बनाया जा सकता है। भारतीय संविधान के विभिन्न अनुच्छेदों में इस बात पर बल दिया गया है कि किस प्रकार से लोगों के अधिकारों को सुरक्षित रखते हुए उनकी सहभागिता को सुनिश्चित कर दिया जा सकता है। भारत में विशेष रूप से जो हमारी प्रस्तावना है जिसमें सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात करती है कि लोगों को का न्याय जो है वो सुनिश्चित किया जाए, इस तरीके की संस्थाओं का गठन किया जाए, इस तरीके की प्रक्रियाओं का पालन किया जाए। और इसी के साथ साथ भारतीय संविधान में जो नीति निर्देशक तत्वों की व्यवस्था की गई है वह भी सुशासन की तरफ हमारे कार्यक्रमों को और गति प्रदान करती है। स्वतंत्रता के पश्चात भारत में विकास के परक नीतियों का निर्माण किया गया, उनको लागू किया गया, जिसका उद्देश्य था कि जो समाज का वर्ग अभी तक किन्हीं कारणों से आर्थिक, सामाजिक या राजनीतिक रूप से पिछड़ा हुआ है उसको देश की मुख्य धारा में जोड़ा जाए और उनको जो विकास के लाभ हैं उन तक पहुंचाया जाए, उसकी सुनिश्चितता की जाए। इसी क्रम में भारत में स्वतंत्रता के पश्चात 1950 और 60 के दशक का यदि विश्लेषण करें तो स्पष्ट रूप से दिखाई देता है कि उस समय पर जिन चीजों पर प्रमुख रूप से बल दिया गया था वह थी भारत में संस्थाओं का पुनर्गठन और संस्थाओं की स्थापना। इस तरीके की संस्थाएं जो लोकतांत्रिक हो, जिनका उद्देश्य जनता का कल्याण हो, जो रिजल्ट ओरिएंटेड हो और जो संस्थाएं उस समय पर स्थापित थी उनका पुनर्गठन किया जाए। पुनर्गठन का उद्देश्य यही होना चाहिए कि उन संस्थाओं को और अधिक लोकतांत्रिक बनाते हुए अधिक से अधिक लोगों की नीति निर्माण में सहभागिता सुनिश्चित की जाए। इन दो दशकों में विशेष रूप से इन्हीं चीजों पर बल दिया गया कि इन व्यवस्था, इन संस्थाओं का पुनर्गठन और स्थापना की जाए। इसी के साथ साथ इस, इसी काल में भारत में ये महसूस किया जाने लगा था कि जो अंग, जो औपनिवेशिक विरासत का प्रशासनिक ढांचा उस समय पर विद्यमान था उसको किस प्रकार से वर्तमान परिस्थितियों के अंतर्गत परिवर्तित किया जाए। चूंकि जो सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक परिदृश्य है वह स्वतंत्रता के पश्चात बदल रहा था, लगभग दो दशक का समय हो चुका था और ये सभी के द्वारा महसूस किया जा रहा था कि इस तरीके की व्यवस्था को अपनाया जाए जिससे कि जो हमारा प्रशासनिक ढांचा है उसको लोकतांत्रिक व्यवस्था के अनुरूप तथा भारत में चूंकि संविधान के माध्यम से लोक कल्याणकारी अवधारणा को स्वीकार किया गया है तो उन उस व्यवस्था को किस तरीके से व्यवहारगत बनाया जाए। इसलिए भारत में 1966 में जो हमारा पहला प्रशासनिक सुधार आयोग था उसका गठन किया गया था और उसका उद्देश्य यही था कि किस तरीके से जो प्रशासनिक क्षमता है उसको बढ़ाते हुए वर्तमान संदर्भों में उसको और सारगर्भित बनाया जाए। निश्चित रूप से सरकार के द्वारा आर्थिक क्षेत्र में, राजनीतिक क्षेत्र में और इसी के साथ साथ सामाजिक क्षेत्र में विकास के लिए भारत में सरकारों के द्वारा निरंतर विकास परक योजनाओं का गठन किया जा रहा था, उनको लागू किया जा रहा था। लेकिन ये भी महसूस किया जा रहा था कि स्थानीय स्तर पर लोगों की सहभागिता सुनिश्चित न होने के कारण जो विकास परक नीतियां थीं या कार्यक्रम थे उनका जो परिणाम था वह अपेक्षा से दूर था। निश्चित रूप से उनकी सहभागिता को सुनिश्चित करने के लिए जो प्रशासनिक तंत्र है उसको और चुस्त दुरुस्त करने के लिए इस प्रशासनिक आयोग के द्वारा बहुत सारे सुझाव सरकार को सबमिट किए गए, अपनी सिफारिशें दी गई, जिसका उद्देश्य था कि प्रशासनिक ढांचे में संस्थागत परिवर्तन के साथ साथ प्रक्रियागत परिवर्तन भी सुनिश्चित किए जाएं, क्योंकि संस्थाओं के साथ साथ अगर हमारे पास लोकतांत्रिक संस्थाएं हैं, अगर उनकी प्रक्रिया भी लोकतंत्र होगी तो निश्चित रूप से इस गति को और तीव्र किया जा सकता है। इसी के साथ साथ जो भारतीय सामाजिक राजनीतिक संदर्भ था वह भी धीरे धीरे परिवर्तित होता जा रहा था। वैश्विक पटल पर जो परिवर्तन था भारत में भी उसका स्पष्ट रूप से प्रभाव देखा जा रहा था। वैश्विक पटल पर जहां साम्यवादी व्यवस्था सिमट रही थी, वहीं पर ही पूंजीवादी व्यवस्था का दौर आरंभ हो चुका था। भारत में भी निश्चित रूप से इस यही काल था जब भूमंडलीकरण के परिणाम स्वरूप जहां पर देशों के मध्य आवागमन, वस्तुओं का आदान प्रदान सरल हो रहा था, वहीं पर उदारीकरण की नीति देश में लागू की जा चुकी थी और निजीकरण का दौर भी चल रहा था। उसने भारतीय सामाजिक जो संरचना थी, जो राजनीतिक परिदृश्य था, उसमें तीव्र परिवर्तन लाया। भारत ने सुशासन की तरफ बढ़ते हुए एक बहुत बड़ा मील का पत्थर अगर हम कहें तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। भारत का जो संवैधानिक संशोधन है सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ, ये एक ऐसा कदम है जिसने भारत में स्थानीय स्तर पर लोगों की सहभागिता को राजनीतिक संस्थाओं में सुनिश्चित कर दिया था। इन, इन संवैधानिक संशोधन के माध्यम से स्थानीय स्तर पर स्थानीय, स्थानीय लोगों के द्वारा जो चुनी हुई संस्थाएं थीं उनका गठन किया जा रहा था। अर्थात अब स्थानीय स्तर पर ही लोगों के द्वारा अपनी नीतियों का निर्माण किया जा रहा था, उन्हें लागू किया जा रहा था और उन्हें और अधिक प्रभावकारी बनाया जा रहा था। इन संशोधनों ने जो एक और तीव्र परिवर्तन लाया वह था कि जो सीटें थी उनमें जो अब तक एक बड़ा वर्ग अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा महिलाओं का अभी तक निर्णय निर्माण प्रक्रिया से दूर था, उसके लिए आरक्षण की व्यवस्था की थी। इस आरक्षण की व्यवस्था के परिणाम स्वरूप निश्चित रूप से ये देखा जा रहा था कि जो व्यवस्था उभर कर सामने आ रही थी उसमें इस वर्ग की सहभागिता सुनिश्चित होने के कारण ये संस्थाएं अब और अधिक प्रभावी तरीके से काम कर रही थीं। इनके प्रभावकारी कार्य के स्वरूप स्थानीय स्तर पर लोगों की राजनीतिक प्रक्रिया में सहभागिता सुनिश्चित हो गई।
आर्थिक विकास को उन्हीं की आवश्यकताओं के अनुरूप नीतियों का निर्माण किया जा रहा था और वहीं पर क्षेत्र विशेष में उनको लागू किया जा रहा था। ये ऐसे महत्वपूर्ण कदम थे जिन्होंने कि भारत में सुशासन को और आगे बढ़ाने में या उस लक्ष्य तक पहुंचने में एक रास्ता तैयार किया। इसी दृष्टिकोण से यह भी महसूस किया गया भारत में कि जो प्रशासनिक मशीनरी है वह कहीं जनता से दूर दिखलाई देती है, जनता से उस जो लगाव होना चाहिए उस लगाव की कमी भारतीय समाज में भी महसूस की जा रही थी, भारतीय सरकारों के द्वारा भी मैं महसूस की जा रही थी। और इसी के साथ साथ जो एक उदासीनता थी उस उदासीनता को किस तरीके से दूर करते हुए प्रशासनिक तंत्र को और अधिक प्रभावी बनाया जाए और अधिक कुशल बनाया जाए जिससे कि सुशासन के लक्ष्य को प्रा-, प्राप्त किया जा सके। निश्चित रूप से इसी दिशा में बढ़ते हुए 1996-1997 में भारत सरकार के द्वारा ये कदम उठाया गया और राष्ट्रीय स्तर पर जो रा-, राज्यों के सचिव थे उनके द्वारा और जो मुख्यमंत्रियों हैं उनकी बैठकें बुलाकर इस बात पर चर्चा की गई कि किस प्रकार से जो भारतीय व्यवस्था है, प्रशासनिक तंत्र है, उसको और अधिक तरीके से हम उत्तरदायी बना सकते हैं तथा सिटीजन फ्रेंडली कैसे बनाया जा सकता है। इस यह, अ, समय था कि इस आवश्यकता को महसूस किया जा रहा था और महसूस करने के साथ-साथ उस पे क-, उस पर कार्य भी किया जा रहा था। यह बैठक निश्चित रूप से उसी दिशा में महत्वपूर्ण कदम था कि जो यह जिसने ये बात पर बल दिया कि किस तरीके से जो ट्रांसपेरेंसी है, पारदर्शिता है और राइट टू इंफॉर्मेशन है उसको कैसे सुनिश्चित किया जाए। क्योंकि अगर लोगों के पास में राइट टू इंफॉर्मेशन होगा तो वह निश्चित रूप से एम्पावर होंगे, वो सशक्त होंगे उन सूचनाओं के माध्यम से जो इस अधिकार के तहत वो प्राप्त कर सकेंगे। और जब नागरिक सशक्त होगा, नागरिक जागरूक होगा, नागरिक सूचनाओं के माध्यम से और सशक्त बनेगा, तो निश्चित रूप से जो भी सरकार के द्वारा योजनाएं बनाई जाएंगी वह उनका लाभ उनको योजनाओं को लागू करने में और स्थानीय स्तर पर जो भी योजनाएं बनाई जाएंगी उनमें वह उनकी भूमिका बहुत ही सारगर्भित रहेगी। इसी के साथ साथ जो प्रशासन में जो समस्याएं हैं उन समस्याओं को किस तरीके से दूर किया जा सकता है, क्योंकि इस बैठक में जो भारत के प्रमुख राज्यों के सचिव थे, मुख्यमंत्री थे, उन्होंने भाग लिया था। तो इस बात पर बल दिया गया कि जो भारत इस प्रशासन तंत्र में बहुत सारी कमियां हैं या आ गई हैं या बहुत सारी प्रैक्टिसेस ऐसे आ गई हैं जिनके, जिनका वजह से आम आदमी को परेशानी होती है, उसे दूर, उसकी जो कार्यप्रणाली है संस्थाओं की वो ऐसी है जो आम आदमी के लिए कष्टकर हो जाती है या उसे वो उतनी सरल नहीं रह जाती। तो किस तरीके से उसे, उसे और अधिक जनता के प्रति, जनता के प्रति और अधिक जुड़ाव पैदा किया जा सकता है, इन समस्याओं को दूर किया जा सकता है। और इसी के साथ साथ जो हमारे सिविल सर्वेंट्स हैं इनको किस तरीके से मोटिवेट किया जा सकता है, क्योंकि लोकतांत्रिक व्यवस्था के साथ साथ जब भारत में लोक कल्याणकारी राज्य की व्यवस्था है तो निश्चित रूप से ऐसे अनेक कार्यक्रमों को जो सरकार के द्वारा समय समय पर चलाए जाते हैं, जिन नीतियों का निर्माण किया जाता है, उसके लिए इस तरीके की एक प्रशासनिक व्यवस्था होनी चाहिए जो कि सरकार के उद्देश्यों को, सरकार के लक्ष्य को, सरकार की जो आकांक्षाएं हैं उनको पूरा कर सके। और उसको पूरा करने के लिए प्रशासनिक तंत्र ही एक ऐसा मजबूत ढांचा है जिसको कि जिसके माध्यम से सरकार अपने लक्ष्यों को प्राप्त करती है। भारत में भी इस दशक में यह महसूस किया जा रहा था कि कि जो प्रशासनिक तंत्र है उसको मजबूती प्रदान की जाए, उनको प्रशिक्षित किया जाए, आने वाली जो समस्याएं हैं उनसे उनको दूर किया जाए। इसी के साथ साथ जो नीतियां बनेंगी, जो परिवर्तन सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक क्षेत्र में आ रहा था, उनके माध्यम से जो प्रशासनिक तंत्र है उसको उसके अनुरूप बनाया जाए, जिससे कि अपेक्षित लाभ या अपेक्षित जो इच्छाएं हैं उनको पूर्ण किया जा सके। इसी दिशा में सरकार के द्वारा जो स्वतंत्रता के पश्चात से 2000 तक निरंतर प्रयास किए गए और इसी का परिणाम था कि भारत में हम देखते हैं कि 2000 में भारत में जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट है वो आया। वह एक निश्चित रूप से ऐसा एक सराहनीय कदम है जिसमें भारत को उन गिने चुने देशों की श्रेणी में लाकर खड़ा कर दिया जो कि इस तरीके का तंत्र या इस तरीके की व्यवस्था अपने देश में रखते हैं। विकासशील देशों के साथ साथ विकसित देशों में भी तब यह व्यवस्था कुछ ही देशों तक सीमित थी, तो भारत ने इस दिशा में कदम बढ़ाते हुए जो सूचना एवं संचार माध्यमों से जो कार्य किया जा रहा था उसको इस अधिनियम के माध्यम से मान्यता प्रदान करते हुए एक इस दिशा में, सुशासन की दिशा में भारत सरकार की तरफ से जो कदम उठाए गए थे वह निश्चित रूप से सराहनीय थे। इस इसी के साथ साथ 2000 से और वर्तमान तक सुशासन की दिशा में जो प्रयास भारत सरकार के द्वारा किए गए हैं उसको हम उस पर हम अब चर्चा करेंगे कि वो कौन-कौन से ऐसे कदम हैं जिन्होंने भारत में सुशासन की राह को और सरल कर दिया है।